नमस्कार दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम लोग यूनिट निकालेंगे कि अगर एक HP की motor है हमारे घर में और वो दो घंटे चल रही है तो वो कितने यूनिट बिजली खर्च करेगी। एकदम बेसिक से सीखेंगे। अगर आप कुछ नहीं जानते हैं तब भी आप आसानी से निकाल लेंगे कि आपके घर में जो motor चल रही है वो एक घंटे में कितना बिजली खर्च कर रही है, दो घंटे में कितना कर रही है, चार घंटे में कितना खर्च कर रही है, उसको आसानी से आप निकालेंगे। बस आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। देखिए, यूनिट निकालने के लिए हमको सबसे पहले मालूम होना चाहिए कि एक यूनिट किसे कहते हैं। जैसे अगर कोई आपसे पूछ ले कि एक यूनिट एक यूनिट बराबर क्या होता है, कितना बिजली खर्च हो जाएगा तो एक यूनिट हो जाएगा। तो एक यूनिट बराबर होता है एक हज़ार वाट घंटा, या इसी को हम बोलते हैं एक किलोवाट घंटा। तो अगर आपसे पूछे कोई कि एक यूनिट बराबर क्या होता है तो आप कह सकते हैं कि एक हज़ार वाट घंटा। मतलब एक हज़ार वाट का अगर है कोई उपकरण, अब वो एक घंटा चल रहा है तो वो हो गया एक यूनिट। अगर कोई पूछ ले कि मान लीजिए एक हज़ार वाट का हमारा उपकरण नहीं, अगर हमारा पाँच सौ वाट का उपकरण है कोई, तो अब ये कितना देर चले कि हमारा एक यूनिट हो जाए, तो पाँच सौ है और एक हज़ार वाट घंटा है तो वो एक यूनिट होता है। तो पाँच सौ है, अगर इसको हम दो घंटा चलाएंगे तो पाँच दूनी दस यानी एक हज़ार हो गया। तो अगर इसको हम दो घंटे चला रहे हैं तब ये हमारा कितना चलेगा, एक यूनिट दो घंटे में। अगर यही हमारा सौ वाट का होता तो अगर सौ वाट का है तो दस घंटा अगर चलेगा तब ना एक हज़ार वाट होगा। तो हम दस घंटे अगर चलाएं इस उपकरण को तब हमारा कितना बिजली का बिल आएगा, कितना आएगा, एक यूनिट आएगा। इससे हमारा यह निष्कर्ष निकल रहा कि जैसे अगर हमारे घर में कई उपकरण हैं, जैसे सौ वाट का कोई पंखा है या पचास वाट का, सौ वाट का मान लीजिए बल्ब है, पचास वाट का पंखा है, दो सौ वाट का कोई बल्ब है, पचास वाट का कोई और उपकरण है, तो इसको हम जोड़ लेंगे अगर तो दो एक तीन और एक चार, अगर मान लीजिए सौ वाट का और कोई उपकरण है तो ये पाँच हो गया, और पाँचों का मिला के कितना हो रहा है, पाँच सौ वाट हो रहा है। तो अगर ये पाँच सौ वाट का हमारे घर में कुल उपकरण चल रहा है तो ये कितना, अगर पाँच सौ वाट है तो इसको अगर एक हज़ार वाट खर्च कर दे तो मतलब दो घंटे चल जाए। एक घंटे ये चलेगा पाँच सौ वाट तो पाँच सौ वाट आवर होगा, फिर एक घंटे और चलेगा तो ये पाँच सौ वाट आवर, तो यानी टोटल कितना हो गया, एक हज़ार वाट आवर। और यही है एक के डब्ल्यू एच, या इसी को हम बोलते हैं एक यूनिट। यही हमारा बिजली का बिल हो गया। तो अब हम देखिए निकालने जा रहे हैं कि एक HP की motor है अगर, तो वो कितना बिजली का बिल खर्च करेगी। देखिए अगर एक HP बराबर होता है, HP का मतलब होता है हार्स पावर, गांव में बोलते हैं हाथ पावर, लेकिन HP का मतलब होता है हार्स पावर। एक HP बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, ठीक। अब यही देखिए सात सौ छियालीस वाट है तो एक घंटा चलेगा तो कितना हो जाएगा हमारा सात सौ छियालीस वाट घंटा। ये हो गया एक घंटे का। लेकिन हमको कितना का निकालना, दो घंटे का, तो दो घंटे का जब हो जाएगा तो दो घंटे का बराबर हो जाएगा सात सौ छियालीस गुणे दो वाट घंटा। अब सात सौ छियालीस से दो में हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चौदह सौ बानवे, ये आया वाट घंटा। अब हमको यूनिट पता करना है तो इसी में हम एक हज़ार से भाग दे देंगे तो ये यहाँ आ जाएगा एक दशमलव एक दशमलव चार नौ दो यूनिट। ये लगभग आ जाएगा डेढ़ यूनिट, एक दशमलव पाँच यूनिट। मतलब इससे ये निष्कर्ष निकल रहा है कि अगर हमारे घर में एक HP की motor है और उसको दो घंटा चलाया जाए तो डेढ़ यूनिट बिजली का बिल हमारे घर में आएगा। अगर इसी को चार घंटा चलाया जाए तो डेढ़ दूनी तीन यूनिट आएगा। इसी अनुसार हम आसानी से निकाल सकते हैं और किसी भी उपकरण का निकालना हो बिजली का बिल तो इसी के अनुसार निकालेंगे। जैसे यहाँ देखिए उपकरण कितना था, एक HP का था तो एक HP बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। जैसे पंख अगर हम बल्ब ले रहे हैं तो उस पर डायरेक्ट लिखा रहता है सौ वाट, लेकिन अगर हम motor है तो motor में एक HP, दो HP, तीन HP, आधा HP ऐसे रहता है। तो एक HP का मान यही होता है सात सौ छियालीस वाट। दो HP रहेगा तो सात सौ छियालीस का दुगना वाट हो जाएगा, तीन रहेगा तो सात सौ छियालीस का तीन गुना वाट हो जाएगा। तो इस तरह से हम निकालते हैं। तो चलिए वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।